Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ.
जो गिरफ्तार होने का जो सिलसिला है और जो गिरफ्तारियां होती हैं वो सोशल मूवमेंट में जो उग्र लोग हैं उनमें, और कई बार जो नम्र होती हैं यानी जो सॉफ्ट होती हैं, जो बहुत ज्यादा संवैधानिक होती हैं, उन मूवमेंट में भी गिरफ्तारियां होती हैं। गिरफ्तारी का जो पैटर्न है वो बड़े कमाल का है और इसको समझें, क्योंकि पिछले भी दिनों में बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए, स्वतंत्रता संग्राम के समय भी बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए, तब गिरफ्तार करने वाले और लोग थे, गिरफ्तार होने वाले भारत के लोग थे। अब भारत के लोग भारत के लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं या गिरफ्तार करने का नाटक कर रहे हैं, इन सब बारीकियों को समझ लेंगे तो आपके लाभ में और हानि में आपको जानकारी रहेगी कि कौन सी बात हमारे लाभ की है और कौन सी बात हमारे हानि की है, या कौन सी बात ऐसी है जिससे हमारा कोई संबंध नहीं। जब किसी व्यक्ति के अंदर मूवमेंट चलाने की एबिलिटी नहीं होती, यानी वो मूवमेंट को नहीं चला सकता, संवैधानिक रूप से हार जाता है, उसमें कुवत नहीं है, वो लायक नहीं है, वो काबिलियत नहीं है, तब वो रास्ता चुनता है गिरफ्तार होने का, अपनी गिरफ्तारी कराने का। जब मूवमेंट को इमोशनल करना हो, जब मूवमेंट को भाव में भेजना हो, इमोशनल हो जाएं और कहें कि हमारा लीडर गिरफ्तार हो गया, उससे उनके अंदर एक ऊर्जा का संचार होगा, इकट्ठे हो जाएंगे, तब मूवमेंट चलाने वाले लोग अपनी गिरफ्तारी का प्लान करते हैं ताकि उनके जो भक्त हैं वो ऊर्जा लें, उनमें उग्रता आए और वो उसके लिए लड़ें। ये सारा सारा मूर्खों के लिए, अनपढ़ों के लिए और भक्तों के लिए काम होता है। और कुछ ऐसे भी हैं जिनको हीरो बनना होता है, यानी गिरफ्तारी होगी तो नेता बन जाएंगे, एक झटके में हीरो बन जाएंगे, लोगों की आंख का तारा बन जाएंगे, इसलिए भी गिरफ्तारियां होती हैं और की जाती हैं और कराई जाती हैं। कुछ साथी ऐसे होते हैं जिनको ये लगता है कि उनका संगठन खतरे में है, संगठन टूटने वाला है या टूट चुका है, या उनकी जो मूवमेंट है वो खराब होने वाली है, या उनके साथी उन पे कोई दबाव बना रहे हैं, चाहे वो जायज है चाहे वो नाजायज है, पर कोई दबाव है। उस दबाव को हटाने के लिए, उस मूवमेंट के टुकड़े को टूटने से लिए या टूटे हुए को बचाने के लिए अक्सर जो नेतृत्व है वो गिरफ्तारी का पूरी तरह से सहायता लेता है। या कोई व्यक्ति गांधीवादी हो और गांधी से सीखा हो, बार-बार जेल जाने की आदत और जेल जाना, गिरफ्तार होना और गिरफ्तार होने के लिए प्रयत्न करना।
ये कुछ कारण है गिरफ़्तार होने के। बहुत कम केसों में जेन्युइन गिरफ्तारियाँ होती हैं, जब आदमी अड़ जाता है कि नहीं, मेरी जो डिमांड है बिल्कुल ठीक है, संवैधानिक है और करो या मरो की स्थिति आ गई है, तब वो उसको सिवाय गिरफ़्तार होने के और कोई रास्ता नहीं होता। उस समय एक बड़ी मूवमेंट चलती है जिसको जेल भरो आंदोलन बोलते हैं। उस समय वो खाली अकेला नहीं जाता, वो हज़ारों लोगों के साथ जाता है। और वो हज़ारों लोगों के साथ अगर नहीं जाएगा तो फिर वो गिरफ्तारी नाकाम और बेकार हो जाती है। ऐसा इतिहास, ऐसा गिरफ़्तार होने वाले, जाने वाले जितने भी सिम्टम्स हैं, उनसे पता चलता है। तो गिरफ़्तार होने के जो तरीके हैं, वो क्या है? आप देखोगे कि अगर किसी को गिरफ़्तार होना है और मूवमेंट को बचाना है या उसका हीरो बनना है या कोई उसका नया कारण है तो गिरफ़्तार होने का वो निमंत्रण देता है। वो सिम्टम पैदा करता है कि मुझे गिरफ़्तार कर लो। तो गिरफ़्तार होने के लिए वो क्या कहेगा? कोई उग्र बयान देगा या कोई ऐसा काम करेगा जो होना असंभव है, या वो सामने वालों को खुली चुनौती देगा जो पावर में है, जो पावरफुल है, जो गिरफ़्तार कर सकते हैं, या वो जो उच्च पद पे, संवैधानिक पद पे लोग बैठे हैं, उनको सीधा सीधा चैलेंज करके गालियाँ बकेगा, थ्रेट देगा या कोई ना कोई बात कहेगा, या कोई ना कोई ऐसा मेल करेगा या फ़ोन करेगा जिससे कि लोग उसका गिरफ़्तार हो जाए। एक छोटी सी बात है कि अगर आपको गिरफ़्तार होना है तो किसी पुलिस वाले को गाली बक दो दो मिनट के अंदर वो जेल में पहुँचा दे। पर अगर सामाजिक गिरफ्तारी होनी हो, मूवमेंट की गिरफ्तारी होनी हो, तो सीधे सीधे सरकारों को या बड़े पद वालों को या बड़ी जो सिस्टम है उसको चैलेंज किया जाता है। या कहीं ऐसा आंदोलन छेड़ दो जो आंदोलन पूरा नहीं होने वाला है और जिसके उग्र होने की पूरी संभावना है, या आंदोलन को उग्र करा दो, या दो चार जो भक्त हैं उनकी कुर्बानी दे दो, उनको मोर्चे पे आगे भेज दो और लड़ने मरने का उनको कह दो कि क्या तुम मर नहीं सकते, क्या तुम लड़ नहीं सकते, वो लड़ भिड़ जाएँगे और उसमें गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं, हो जाती हैं। जिनको गिरफ़्तार होना होता है वो कभी संघ में नहीं रहते, ये ध्यान रखना। जो संघ में रहेगा वो सारे संघ की गिरफ्तारी एक साथ होती है, जिसको जेल भरो आंदोलन बोलते हैं, वो असली होती है। पर नकली गिरफ्तारी जो होती है वो एकांत में होती है। वो बंदा जिसको गिरफ़्तार होना है, गिरफ़्तार होने का नाटक करना है, वो आराम से किसी एक घर में मिलेगा, वो आराम से कहीं जगह पे मिलेगा, या वो पहले ही पुलिस फोर्स को बता देता है कि मैं इस जहाज़ से आऊँगा, इस ट्रेन से आऊँगा, इस बस से आऊँगा, या सड़क के इस रास्ते से आऊँगा, और उसकी पल दो पल की जानकारी होती रहती है। क्योंकि अगर वो संघ के साथ चलेगा, अगर वो अपने अनुयायियों के अंदर रहेगा तो उसकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। जिस आदमी को गिरफ़्तार नहीं होना होता है वो हमेशा संघ के साथ रहता है, अपने लोगों के साथ रहता है, अपने कार्यकर्ताओं के साथ रहता है और उनको कभी नहीं छोड़ता और ना उनको अकेले जाने देता है, क्योंकि अकेला जाएगा तो गिरफ़्तार हो जाएगा। तो वो कहता है सब साथ रहो, सब साथ रहने से गिरफ्तारी नहीं होती। अगर होती भी है तो उसी जगह को जेल बना दिया जाता है। जैसे हज़ार लोग हैं या दो हज़ार लोग हैं, वो कहीं पर कोई आंदोलन कर रहे हैं और पुलिस को गिरफ़्तार करना है तो उनके लीडर को, नेतृत्व को नहीं गिरफ़्तार कर सकते दो तीन हज़ार आदमियों के बीच में या पाँच सौ आदमियों के बीच में। तो वो क्या करते हैं, वो वहीं एक रस्सी, एक धागा बाँध के या उस पूरे एरिया को जेल डिक्लेयर कर देते हैं और उसको बाहर से ताला या बैरिकेटिंग कर देते हैं कि यहाँ से बाहर कोई नहीं जाएगा। ये हाउस अरेस्ट जैसी होती है या कैंपस अरेस्ट जैसी होती है, पर ये गिरफ्तारी नहीं मानी जाती। इसमें नाटक नहीं होता, ये असली होती है। इसलिए क्या होता है कि पुलिस से, क्योंकि मैंने आंदोलन देखे हुए हैं दिल्ली के अंदर और मैं उन आंदोलनों के बीच में रहा भी हूँ, इसमें माड़ वाली होती है, यानी कि निगोशिएशन होती है। पुलिस वाले के जो अफसर होते हैं, जो उनके विजिलेंस वाले या एलआईओ होते हैं, लोकल इंटेलिजेंस जो उनका ऑफिसर होता है, वो लगातार संपर्क में रहता है। वहाँ सारी फाइलें होती हैं लोकल इंटेलिजेंस ऑफ़िस के पास में, जो पूरे देश का इंटेलिजेंस चलता है। एक एक व्यक्ति की मूवमेंट होती है एक एक पर्चे की फ़ाइल बनी होती है एक एक आदमी का नाम होता है, वो उनसे संपर्क करते हैं। वो उनसे पूछते हैं कि आप जो ये, क्योंकि बाकायदा परमिशन के लिए वहाँ लेटर जाता है, उसमें फ़ोन नंबर होते हैं तो वो पूछते हैं कि आप ये आंदोलन कर रहे हैं, क्या डिमांड है आपकी, आप कहाँ से कहाँ तक जाएँगे, कितने आदमी आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, कितनी बस आ रही हैं, कैसे आ रही हैं कौन कौन लोग आ रहे हैं, वीआईपी कितने आ रहे हैं, कितने समय तक रहोगे, कोई उग्र तो नहीं है, कोई डंडा तो लेकर नहीं आ रहा है। वो सारी बातें अच्छी तरह से उस जिम्मेदार, और वहाँ बाकायदा बैठ के बात होती है, कोई झगड़े वाली बात नहीं होती उनसे, उनको पूरी इंफॉर्मेशन दी जाती है। वो अपनी इंफॉर्मेशन के हिसाब से अपनी लोकल जो यूनिट होती है, जहाँ जहाँ से बसें उनसे वेरीफाई करते हैं कि क्या ये वास्तव में सच बोल रहा है या नहीं। उनको अगर लगता है कि ये कह कुछ और रहा है और हो कुछ और रहा है, क्योंकि उनको पल पल की खबर मिलती रहती है, बड़ा सिस्टम होता है गवर्नमेंट के पास, तो वो लास्ट मोमेंट में इलेवेंथ आवर में भी आपकी परमिशन रद्द कर सकते हैं और आपकी रैली को मना कर सकते हैं। ये लॉ के हिसाब से चलता है। इसलिए वो चेक करने के बाद में फिर वहाँ पर निगोशिएट होता है कि आप कहाँ तक जाओगे, तो वो कहता है कि भाई हम इस पॉइंट तक जाएँगे। जैसे पार्लियामेंट के जितने होते हैं तो उनको पार्लियामेंट थाने पर रोक लेते हैं, जंतर मंतर से चलते हैं, वो मुश्किल से 200 मीटर का एरिया है, 200 मीटर चलने के बाद में रोक लेते हैं। वहाँ दो बैरिकेड लगाए जाते हैं, उनको कहा जाता है कि आप पहले बैरिकेड को तोड़ सकते हैं, यानी पहला जो बैरिकेड है वो हल्का होता है, वो अलाउ होता है कि आपका जो आंदोलन है वो नेता का ऐसा लगेगा कि जैसे नेता ने बड़ा सक्सेसफुल किया और बैरिकेड तोड़ दिया, पर दूसरा बैरिकेड मत तोड़ना। अगर आप दूसरा बैरिकेड तोड़ोगे तो आपको पानी की कैनन यानी पानी फेंका जाएगा आपके ऊपर, आप पर डंडे बरसेंगे, आप पर आँसू गैस बरसेंगी, आपकी पिटाई होगी और आपकी अरेस्ट भी हो सकती है। ये क्लियर बता दिया जाता है। इसलिए वो सारे के सारे वहाँ से जोश से चलते हैं, पुलिस उनके साथ चलती है। पहले बैरिकेडिंग पे खूब घमासान होती है, दूसरे बैटिंग पे जाके वो भाषण में बदल जाता है, प्रतीकात्मक वहाँ अरेस्ट होती है थाने में सबको। और जब शाम हो जाती है, चार पांच बज जाते हैं, तो उसके बाद कोई आंदोलन होता नहीं, शाम को सब अपने अपने घर जाते हैं और सब अपने अपने घर चले जाते हैं। और जो आप मेमोरेंडम लेके आए हो वो आपको जिस भी अधिकारी को देना है, जिस भी नेता को देना है, जिस भी एजेंसी को देना है, वहाँ तक चला जाता है।
उसके बाद में आप अपने जो मेमोरेंडम है उसको आप फॉलो करो या ना करो, अधिकतर लोग फॉलो नहीं करते, बस वो कागज़ का टुकड़ा चला जाता है। ऐसे मेमोरेंडम हज़ारों आते हैं पूरे देश के, हज़ारों होते हैं आंदोलन। ये आंदोलन का तरीका है। इसलिए जिसको गिरफ़्तार होना होता है वो बाकायदा पुलिस को पूरा हिंट देता है, दौड़ भाग का पूरा नाटक करता है, ऐसे दिखाएगा, वीडियो बनाएगा, सारे काम करेगा और वो मार पिटाई नहीं करेगा, ये ध्यान रखना पुलिस को, क्योंकि पुलिस का साफ़ निगोशिएशन होती है कि अगर हमला हुआ या कुछ हुआ तो फिर वो डंडे पटकेंगे वहाँ पे बहुत बुरी तरह से, बचाने वाले बस खोपड़ी फट सकती है, क्योंकि अगर डंडे पटकेंगे तो पुलिस की कोई ज़िम्मेदारी नहीं है कि आपका सर फट गया और आप मर गए। ऐसे लोग पहले कभी मारे गए हैं और जो मारे जाते हैं जिनको ज़्यादा नशा हो जाता है। ये निगोशिएशन का नाटक पूरे भारत में चलता है और शायद दुनिया में भी चलता होगा, हमने तो दिल्ली में खूब देखा है। इसलिए नाटक जो ये गिरफ्तारी का नाटक है, जो गिरफ़्तार होते हैं ये गवर्नमेंट की रजामंदी से होते हैं और छूट भी ऐसे जाते हैं। ये एक राजनीतिक स्टंट होता है, लोगों को इमोशनल करना, अपने संगठन को मज़बूत करना, और असली काम स्टार्ट होता है वहाँ से आने के बाद, यानी गिरफ्तारी होने के बाद। क्या होता है, उसका सत्कार होता है, उसको टोपियाँ पहनाई जाती हैं, उसको गमछे पहनाए जाते हैं, उसकी वाह वाह होती है, सारा प्रचार तंत्र लगता है, सारा मीडिया लगता है। दरअसल ये निगोशिएशन का खेल है कि निगोशिएशन हो जाती है तो फिर वो आगे बढ़ता है, फिर उसके जयकारे होते हैं। हमारे जैसे साधारण लोगों को लगता है ये हमारे नेतृत्व ने, हमारे नेता ने बहुत ऊँचा काम किया, हमारे लिए जेल गया। यहाँ कोई नेता किसी के लिए जेल नहीं जा रहा है। दरअसल जेल जाने की कहीं ज़रूरत नहीं है। आप बाबा साहब के मूवमेंट को अगर देखेंगे तो बाबा साहब ने वाइजली मूवमेंट चलाया, क्योंकि वो तो संविधान बनाने वाले हैं, तो संविधान बनाने वाला और वो कानून पड़े हुए हैं तो वो जानते थे कैसे चीज़ें हल होती हैं, वो कभी जेल नहीं गए और वो जेल जाने का कोई नाटक नहीं करता था। मगर जो आंदोलन में फेलियर होता है, जिसके पास आंदोलन में कहने के लिए कुछ नहीं होता है, जो अड़न गड़न बोलता है, जो बेकार की बातें करता है, वो हर बार उल्टे सीधे काम करता है और जेल में चला जाता है। ये जो मोहनदास करमचंद गांधी है, जेल में जाने की जो बीमारी है वहाँ से पैदा हुई है। इसलिए हमारे जो नेता हैं वो गांधीवादी नेता हैं, वो सारे के सारे जेल जाने का मौका ढूंढते रहते हैं। जब भी उनका आंदोलन, जब भी उनकी बात झूठी पड़ती है, जब भी उनके वादे झूठे पड़ते हैं, जब भी वो नाकाम होते हैं, जब भी उनके संगठन टूटते हैं, जब भी उनको पैसा उगाना होता है, जब भी उनको अपनी पावर पोजीशन बदलनी होती है, जब भी उनको अपने जजमेंट बदलने होते हैं, जैसे कोई आदमी है जिसको सोशल मूवमेंट से राजनीतिक मूवमेंट बदलनी है, तो वो जेल का, पुलिस का, इन सब का सहारा लेता है। क्योंकि कोई भी आदमी भारत में अरेस्ट नहीं हो सकता जिसके पास में पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पचास हज़ार लोगों की सेना हो और कार्यकर्ता हो, उसको उसके कार्यक्रम से कोई भी आदमी गिरफ़्तार नहीं कर सकता, क्योंकि पुलिस के पास में ना इतनी जेलें हैं, ना इतनी पुलिस होती है। पुलिस को भी रात को सोना होता है, पुलिस भी ज़्यादा पछड़े में नहीं पड़ना चाहती है, देश के नेता हैं वो भी ज़्यादा पढ़ने में नहीं पड़ना चाहते हैं, पर नौटंकियाँ सारी की सारी बहुत मजेदार चलती हैं और भारत में ये नौटंकियाँ हमें ज़्यादा परेशान करती हैं, क्योंकि हमारे आदमी इमोशनल हैं।
और उनसे भी ज़्यादा जो भक्त जब आते हैं और वो कहते हैं कि देखो तुम जेल गए क्या, ये नेता जेल गया, जेल जाने से कौन सी समस्या हल होती है, ये जरा उनसे पूछ लो। भाई आप जेल जाओ, पूरी ज़िंदगी जेल रहो, अगर जेल जाने से अधिकार बचते हो तो सौ दो सौ आदमी हमारे वैसे जेल चले जाएँ। जेल जाने में कौन सी आफत है, वहाँ भी रोटी खा लेंगे, यहाँ यहाँ भी खा लेंगे, पर जेल जाने से आज तक कोई समस्या सॉल्व नहीं होती। समस्या सॉल्व होती है शांति वाले, जागरण वाले, जन जागरण वाले, अच्छे वाले, समझदारी वाले जो काम किए जाते हैं उनसे समस्या सॉल्व होती है। सड़क पे आके संघ बनाने से समस्या सॉल्व होती है। जेल जाने से तो और हालत बिगड़ जाते हैं, फिर उसकी बेल कराओ, फिर उसका मुकदमा लड़ो, फिर वो गवर्नमेंट के अंडर आ जाता है, गवर्नमेंट चाहे तो कभी भी उसकी बेल को समाप्त कर सकती है, फिर तो वो कमज़ोर और हो जाता है। <coughs> एक गलत काम करने से मूवमेंट हमेशा हमेशा के लिए दिक्कत में आ जाती है। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
sanghaṃ शरणं गच्छामि।
sanghaṃ शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।